नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल SamsStudy में। आज हम बात करेंगे Indian cities with their nicknames, इसके बारे में। ये पार्ट टू है। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो इस वीडियो को देखने के बाद आप ज़रूर उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा दोस्तों। Temple city of India के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में, Switzerland of india के बारे में, स्टील सिटी के बारे में बात करेंगे, हम बात करेंगे कैशू कैपिटल के बारे में, वाइन कैपिटल के बारे में, गोल्ड, गोल्ड कैपिटल के बारे में हम बात करेंगे, सिटी ऑफ स्पाइसेस के बारे में, Queen of Arabian Sea के बारे में, सैंडलवुड सिटी के बारे में, मैनचेस्टर of india के बारे में। तो अगर आपको इन सारे चीज़ों को डिटेल्स में जानना है तो वीडियो को बस आपको अंत तक देखना होगा। तो पार्ट वन को ज़रूर देखिएगा दोस्तों। इस वीडियो को देखने के बाद ये सारे चीज़ आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को कम्प्लीटली वॉच करिएगा और ये सारे चीज़ आपके खाता में नोट डाउन भी करिएगा। चलिए दोस्तों बताएं इस क्वेश्चन का answer, the city of destiny and Goa of the east. तो पूर्व का Goa and the city of destiny किसी सिटी को कहा जाता है, भारत के कौन से सिटी को कहा जाता है? आंसर करेगा दोस्तों क्वेश्चन का। तो ये आंध्र प्रदेश का एक सिटी है जो कि आंध्र प्रदेश का सबसे बड़ा सिटी है, ये है विशाखापट्टनम। तो विशाखापट्टनम को ही कहा जाता है the city of destiny and Goa of the east. याद रखिए दोस्तों, Goa of the east and city of destiny कहा जाता है आंध्र प्रदेश का सबसे बड़ा शहर विशाखापट्टनम को। किसको? विशाखापट्टनम को। चलिए दोस्तों जानते हैं इस क्वेश्चन का आंसर। तो city of pearls hitech city किसको कहा जाता है? तो city of pearls मोतियों का शहर एंड High-tech City भारत के कौन से शहर को कहा जाता है? चलिए दोस्तों जानते हैं। तो तेलंगाना की कैपिटल हैदराबाद को, याद रखिए हैदराबाद को ही कहा जाता है city of pearls या High-tech City, याद रखिए। तो city of pearls and hitech city किसको कहा जाता है? तेलंगाना की कैपिटल हैदराबाद को ही कहा जाता है, इसको याद रखें। आंसर करेंगे दोस्तों इस आसान क्वेश्चन का, Switzerland of india किसको कहा जाता है? तो भारत के कौन से रीजन को Switzerland of india कहा जाता है? आंसर करेगा दोस्तों, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, हम वेट कर रहे हैं दोस्तों। तो इसका आंसर होगा कश्मीर। तो कश्मीर को ही कहा जाता है भारत का स्विट्जरलैंड। तो Switzerland of india किसको कहा जाता है? कश्मीर को। इसको याद रखें, काफ़ी बार एग्जामों में पूछा भी गया है और इसको पैराडाइज ऑन अर्थ भी कहा जाता है। आंसर करेंगे दोस्तों इस क्वेश्चन का, Temple city of India भारत के कौन से शहर को मंदिरों का शहर कहा जाता है? तो इमेज से आपको पता चल गया होगा। तो बताइए दोस्तों जल्दी जल्दी, Temple city of India किसको कहा जाता है? हम हिंट दे रहे हैं दोस्तों, उड़ीसा का ये एक बड़ा शहर है जिसको ही कहा जाता है Temple city of India. तो उड़ीसा वाला जान चुके होंगे। तो उड़ीसा का कैपिटल जो भुवनेश्वर है इसको ही कहा जाता है Temple city of India. तो भुवनेश्वर को ही कहा जाता है मंदिरों का शहर भारत में, याद रखें।
आंसर करेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का steel city of India and Pittsburgh of India किसको कहा जाता है? तो steel city of India and Pittsburgh of India किसको कहा जाता है दोस्तों? ये थोड़ा कष्ट क्वेश्चन है तो हम बता दे रहे हैं दोस्तों, झारखंड की एक जगह है जिसको आप कहते हैं जमशेदपुर, तो जमशेदपुर को ही कहा जाता है steel city of India and Pittsburgh of India. तो याद रखिए Pittsburgh of India and steel city of India किसको कहा जाता है, कौन से शहर को? जमशेदपुर को। बताइए दोस्तों इस क्वेश्चन का answer cashew capital of India, तो भारत के कौन से शहर को काजुओं का शहर कहा जाता है? तो Cashew Capital of India किसको कहा जाता है? आंसर करेगा दोस्तों, थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है। तो ये केरला का एक सिटी को ही कहा जाता है Cashew Capital of India. तो याद रखिए दोस्तों कोलम को कहा जाता है, कोलम को कहा जाता है Cashew Capital of India, जो कि केरला स्टेट में पड़ता है। तो Kollam is called as the cashew capital of India, इसको याद रखिए। चले अब हम रिवीजन कर लेते हैं क्योंकि वीडियो आधा हो गया है। तो Cashew Capital of India कहा जाता है कोलम को, Steel City of India कहा जाता है जमशेदपुर को, Temple city of India कहा जाता है भुवनेश्वर को, pearl city and high-tech city कहा जाता है दोस्तों हैदराबाद को। हम बात करेंगे अगर हम Switzerland of india इसको कहा जाता है कश्मीर को, याद रखिए दोस्तों। और एक चीज़ तो City Of Destiny कहा जाता है विशाखापट्टनम को, किसको? विशाखापट्टनम को। चलो दोस्तों बताएं इस क्वेश्चन का answer gold capital of India, तो Gold capital of India किस सिटी को कहा जाता है? तो ये केरला का एक स्टेट है, हमने अभी अभी पढ़ा था केरला का कोलम को कहा जाता था Cashew Capital of India, तो Gold capital of India कहा जाता है त्रिशूर को, किसको? त्रिशूर को, याद रखिए। चले दोस्तों बताएं इस क्वेश्चन का आंसर जो कि काफ़ी बार एग्जामों में पूछा गया है एसएससी में। तो सिटी ऑफ स्पाइसेस किस सिटी को कहा जाता है? तो कौन से राज्य के सिटी को सिटी ऑफ स्पाइसेस यानी कि मसालों का शहर कहा जाता है? तो आंसर करेगा दोस्तों इस आसान क्वेश्चन का। तो केरला के कोझिकोडी, जिसको हम पहले कहते थे कालीकट, इसको ही कहा जाता है। कोझिकोडी को क्या कहा जाता है? City of spices. तो याद रखिए केरला का कोझिकोडी या कालीकट, आप ऑप्शन पर टिक मार सकते हैं, तो इसको ही कहा जाता है सिटी ऑफ स्पाइसेस। तो किसको? कोझिकोडी या कालीकट को कहा जाता है सिटी ऑफ स्पाइसेस यानी कि मसालों का शहर। चलो दोस्तों बताएं इस क्वेश्चन का answer queen of Arabian sea, तो अरब सागर के रानी किसको कहा जाता है? तो क्वीन ऑफ अरेबियन सी किसको कहा जाता है? आंसर करेंगे दोस्तों, बहुत ही आसान क्वेश्चन है।
तो दोस्तों इसका आंसर भी होगा केरला का एक सिटी जिसका नाम है कोची। तो कोची को ही कहा जाता है क्वीन ऑफ अरबियन सी। तो अरब सागर के क्वीन किसको कहा जाता है? कोची को, जो कि केरला स्टेट में आता है। कोची को याद रखिए दोस्तों, क्वीन ऑफ अरबियन सी कहा जाता है। चलो दोस्तों बताएं इस क्वेश्चन का आंसर, भारत के कौन से रीजन को कहा जाता है लैंड ऑफ ब्लैक डायमंड? तो ब्लैक डायमंड का मतलब होता है कोयला। तो लैंड ऑफ कोयला किसको कहा जाता है, भारत के कौन से शहर या कौन से रीजन को, बताइए दोस्तों। ये एक वेस्ट बंगाल का रीजन है, तो पश्चिम बंगाल वाले जान चुके होंगे। तो लैंड ऑफ ब्लैक डायमंड कहा जाता है आसनसोल को। किसको? आसनसोल को कहा जाता है लैंड ऑफ ब्लैक डायमंड या कोयला आप कह सकते हैं। आंसर करें दोस्तों इस क्वेश्चन का, सैंडलवुड सिटी ऑफ इंडिया किसको कहा जाता है? तो भारत के कौन से शहर को कहा जाता है सैंडलवुड ऑफ इंडिया? तो बताइए चंदन का लकड़ी का शहर किसको कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पर प्रोडक्शन ही ऐसा होता है और बहुत सारे जो कि रोज़वुड वगैरह यहाँ पर उगते हैं। तो कर्नाटका का एक फेमस सिटी है मैसूर, इसको कहा जाता है सैंडलवुड सिटी ऑफ इंडिया। तो आपने अभी अभी एक फिल्म देखा होगा दोस्तों पुष्पा, ये रेड सैंडलवुड पर जो कि रिलेटेड था, इसको मिल चुका है दादा साहेब फाल्के अवार्ड 2022 का। याद रखिए दोस्तों पुष्पा को मिल चुका है बेस्ट फिल्म अवार्ड इस साल का। तो मैसूर, मैसूर को ही कहा जाता है सैंडलवुड सिटी ऑफ इंडिया। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए दोस्तों, Manchester of India, Boston of India and India first world heritage site जो कि यूनेस्को के द्वारा सम्मानित किया गया था, इसके बारे में आप बताइए ये कौन सा शहर को कहा जाता है Boston of India, Manchester of India and Bharat का सबसे पहला वर्ल्ड हेरिटेज सिटी। तो आंसर करेंगे दोस्तों ये गुजरात का एक शहर है। तो और एक हिंट दे रहे हैं दोस्तों, गुजरात का सबसे बड़ा सिटी है। तो आई होप आप आंसर जान चुके हैं। तो अहमदाबाद को ही कहा जाता है Manchester of India, Boston of India and India first world heritage city. तो याद रखिए यूनेस्को के द्वारा सबसे पहला सिटी जिसको वर्ल्ड हेरिटेज सिटी का दर्जा मिला था भारत के शहर में, तो ये है अहमदाबाद। तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए दोस्तों, wine capital of India. तो wine capital of India कौन से शहर को कहा जाता है? तो हम एक हिंट दे रहे हैं दोस्तों, महाराष्ट्र का ये एक सिटी है, बहुत ही होली एंशिएंट सिटी है दोस्तों। तो बताइए महाराष्ट्र का कौन सा सिटी को कहा जाता है wine capital of India? क्योंकि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ग्रेप का यानी कि अंगूर का प्रोडक्शन होता है ज़्यादा मात्रा में, तो इसलिए इसको कहा जाता है wine capital of India. तो इसका आंसर होगा नासिक। तो नासिक को ही कहा जाता है wine capital of India. याद रखिए किसको कहा जाता है? नासिक को।
आई थिंक वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिए, अपने दस दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें। चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो दोस्तों, आने वाला वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो अगर आपने इसका इस वीडियो का पार्ट वन नहीं देखा है तो इस आइकन को क्लिक करिए, आप पहुंच जाएंगे उस वीडियो में। बहुत ही इंटरेस्टिंग था वीडियो दोस्तों, उस वीडियो को जरूर देखिएगा और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारे चीज़ इंपॉर्टेंट है। Thanks for watching my video till then दोस्तों।